हर खबर को जानना आपका हग है उसे आप तक पहुँचाना हमारा पर हमारी भरपूर कोशिश रहती है इस रीजिन की हर खबर को पहुँचाएं आप तक निश्पक्षता से निढरता से राट दे शेर में गतरात्री पंजाब नेशनल बैंक के एटीम को तोड़ कर देने जा रहे थे लूट की घटना को अंजा तो आरूपियों को पुलिस ने किया गिरफ्ता पदमपूर थाना अधिकारी रामकेश मीडा ने बताया कि रातरी डेड़ बजे थाने में सुचन प्राक्त हुई कि पंजाब नेशनल बैंक की शाखा नई धान बंडी बोल पदमपूर में एटीम के साथ अग्यात व्यक्यों द्वारा छेड़ छाड़ की गई है जिस पर दो मिनिट के पस्चाथ पुलिस मोके एटीम के पास पहुँच गई वहाँ एटीम से छेड़कानी की हुई पाई गई एटीम की स्क्रीन पूटी हुई पाई गई जिस पर आज सुबह बैंक अधिकारी द्वारा मोकतमा दर्ज करवाया गया है पुलिस ने अनुसंधान कर तुरंत कारवाई करते हुए बड़ी सिपलता हाथ लगी पुलिस ने दो मुजिवों को पदंपूर के अलग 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 वाड़ों के बवलू पुत्र करणी सिंग जाती वालमी की निवासी वाड नमबर 24 पदंपूर वस्ततनाम सिंग पुत्र श्री गंगानगर से करीब एक महापूर्व दो मोटर साइकल स्प्लेंडर प्लस चोड़ी किये थे जिरह मुल्जिमों के कब्जे से बरामत कर लिया गया एसाई कुलवन सिंग द्वारा परामत किये गए इस मामले में आगे अनसंदान जारी है आवाज न्यूज राजिस्थान के लिए श्री गंगानगर जिले के पदंपूर से राकेश पीची की गत रात्री एक डेड़ बजे ठाने पर सूचना मिली कि पीनवी बैंक के एटियम के साथ है छेड़ खानी हो रही है जिस पर पुलीस लगभग दो मिनट में एटियम के पास घर्ट करते होए पोंची महां जाकर के देखा तो एटियम के साथ छेड़ खानी करी स्क्रीन तोड़ी गई है जिस पर आज सुबह पीनवी साखा प्रबंदर द्वारा मुगतमा दरिस्तरवाया गया है और जिसमें अनुसंदान का सिग्र मुलजिम बबलू वे सतनाम को गर्वदार किया गया है जिनके कबजे से दो मोटर साइकल चोरी के भी बरामत किया है जो मुलजिमों ने गंगा नगर से चोरी करना बताया है आगे अनुसंदान जारी है